एक मा का फैसला सुबह सुबह मिया बीबी का जगड़ा हो गया बीबी गुसे में बोली बस बहुत कर लिया बरदास्त अब एक मिनट भी तुम्हारे साथ नहीं रह सकती पती भी गुसे में था बोला मैं भी तुम्हें जेलते जेलते तंग आ चुका हूँ पती गुसे में ही दफ्तर चले गए पत्नी ने अपनी मा को फोन किया और बताया कि ओसफ छोल छाड के बच्चों समेत माई के आ रही है अब और जादा नहीं रह सकती इस जहन्नुम में मा ने कहा बेटी बहु बन के आराम से वहीं बैठ तेरी बड़ी बेहन भी अपने पती से लड़कर आई थ और इसी जिद में तलाग लेकर बैठी हुई है अब तूने वहीं ड्रामा सुरू कर दिया है खबरदार जो तूने इधर कदम भी रखा तो सुला कर ले पती से ओ इतना बुरा भी नहीं है मा ने लाल ज़ंडी दिखाई तो बेटी के होश्टिकाने आ गए और ओ फूट पती के सुई और पती के पसंद की डिस बनाना सुरू कर दी और साथ में इस्पेसल खीर भी बना ली सोचा कि साम को पती से माफी मांग लूँगी अपना घर फिर से अपना ही होता है पती साम को जब घर आया तो पतनी ने उसका अच्छे से स्वागत किया जैसे सुबा ही ना हो पती को भी हैरत हुई खाना खाने के बाद पती जब खीर खा रहा था तो बोला डियर कभी कबार मैं भी जादती कर जाता हूं तुम दिल पर मत लिया करो इनसान हूं गुस्सा आ ही जाता है पती पतनी का सुक्रिया आदा कर रहा था और पतनी दिल ही दिल अपनी मा को दुआएं दे रही थी जिसकी सक्ति ने उसको अपना फैसला बदलने पर मजबूर किया था वरना तो जजबाती फैसला घर तबाह कर देता है अगर माबाप अपने साधी सुधा बेटी की हर जायज ना जायज बात को सपोर्ट करना बंद कर दें तो रिष्टे बच जाते ह यह चोटी सी कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आवास्ते बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद